नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। कक्षा ग्यारहवीं वाले जितने भी दोस्त जुड़ चुके हैं इस वीडियो में, सभी एक बार अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए, क्योंकि अब सात तारीख को आपका जो पेपर रहेगा वो विषय हिंदी का रहेगा। यदि अच्छे अंक हिंदी में प्राप्त करना है अस्सी में से, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि जो पेपर आपका आने वाला है वो आपको मिलने वाला है। जितने भी दोस्त जल्दी से जुड़ रहे हैं, देखिए पेपर हम आपको एक या दो पेपर या तीन पेपर, तीन पेपर के आसपास आपको हम अवेलेबल करवाएंगे। दोस्तों मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि आप कौन से ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। ऑल स्टूडेंट सबसे ज़्यादा जिसके कमेंट आएंगे उसी विद्यार्थियों का पेपर सबसे पहले लाया जाएगा, उसी ज़िले का पेपर सबसे पहले लाया जाएगा। जो विद्यार्थी जैसे कि कोई भी राजगढ़ हो, गुना हो, ग्वालियर, शिवपुरी, इंदौर, भोपाल, जहाँ से भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, जो भी आपका ज़िला है, ज़िला का जल्दी से कमेंट कर दीजिए, उसी हिसाब से आपको पेपर मिल जाएगा। चलिए अब बिना देर किए बात ना करते हुए पेपर में कौन से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, अधिकतर कौन-कौन से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं सभी सेट्स में, उसकी बात हम कर लेते हैं। देखिए जल्दी से, हाँ बिल्कुल, जो जो कौन-कौन देख रहा है, कहाँ से देख रहा है, जिसके सबसे ज़्यादा कमेंट मैं देख लूँगा कमेंट बॉक्स में। जो दोस्त लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं वो तो लाइव में आंसर दे दीजिए, और जो दोस्त हमारे लाइव क्लास में नहीं जुड़ पा रहे हैं वो बाद में इसका आंसर दे देना, मतलब जवाब बताना है ज़िले का, जवाब देना जल्दी से जल्दी दे दीजिएगा, क्योंकि फिर लेट हो जाओगे, फिर मत बोलना कि लेट डाला था। क्वेश्चन पहले देख लेते हैं, ठीक है, जल्दी देख लीजिएगा, तब तक सभी स्टूडेंट आएंगे, तब तक हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चनों का सोल्यूशन देखेंगे। कबीर ने ईश्वर के कितने स्वरूपों को जाना, तो इसमें करेक्ट आंसर होगा एक। मीरा अपना सर्वस्व मानती है कृष्ण को। कवि ने, कवि के पिता एक बार में दंड लगाते थे, तो कवि के पिता जो थे एक बार में दंड लगाते थे, तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जो कवि के पिता एक बार में दंड लगाते थे दो सौ साठ। प्रत्येक चरण में, चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती है, तो इसमें करेक्ट आंसर होगा आपका सोलह सोलह। अगला क्वेश्चन, चंपा के पिता का नाम था, तो चंपा के पिता का नाम था सुंदर। अगला क्वेश्चन है आपका कि माधुर्य गुण में वर्णों की होती है, माधुर्य गुण में वर्णों की जो होती है वो होती है कोमलता। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सभी अपने हाथ में कॉपी और पेन रखिएगा और इन प्रश्नों को नोट कर लीजिएगा। रिक्त स्थान देखेंगे दोस्तों, पहला हम देखेंगे यहाँ पर, दुनिया सोती थी पर दुनिया की जागती थी, करेक्ट आंसर होगा जीभ। अपने हाथ में कॉपी और पेन रखिएगा, नोट करके जरूर चलिएगा। ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा और बाकी जो भी आपके पेपर वगैरह हैं वो टेलीग्राम पर आपको मिल जाएंगे। जो भी दोस्त जल्दी से जुड़ चुके हैं, आप सभी से मैंने बोल दिया है पहले ही कि आप शेयर कर दें सभी को, और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए करिएगा। मियाँ नसरुद्दीन किस्म की रोटी बनाने के लिए मशहूर थे, तो करेक्ट आंसर होगा छप्पन। क्या होगा? छप्पन आपका करेक्ट आंसर होगा। छप्पन लिखा है, देख पा रहे हैं आप सभी, छप्पन। अगला क्वेश्चन, लॉर्ड कर्जन ने भारतवासियों को गर्म तवे पर की भांति नचाया, पानी की बूंदों की तरह। अगला क्वेश्चन, भारत शब्द भाषा का है, तो भारत शब्द जो है गुरुमुखी भाषा का है। धनराम दर्जे तक ही स्कूल का मुंह देख पाया, कौन से दर्जे तक? तीसरे दर, दर्जे तक। एकांकी अंक की विधा है, तो इसमें एक अंक की। जामुन के पेड़ के नीचे दबे आदमी को दाल भात ने खिलाया था, किसने? माली ने खिलाया था। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जोड़ी की। गलती किसी प्रकार की आप लोगों को करना नहीं है, वीडियो पूरा आपको बताया जा रहा है, पीडीएफ आपको सभी टेलीग्राम पर मिल जाएंगे आपके ज़िले के हिसाब से, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तो आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल, अभी इसको छोड़ो, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म क्या कहलाते हैं? ये अलंकार कहलाते हैं। जहाँ वास्तविक विरोध न होते हुए भी विरोध का आभास हो, वहाँ पर विरोधाभास अलंकार होता है। व्यंजना व्यंजना शब्द शक्ति के प्रकार होते हैं, शाब्दी और आरती। काव्यानंद को कहा जाता है, काव्य में जो आनंद मिलता है उसे हम रस कहते हैं। समास के भेद होते हैं छः, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल को मिलाओगे अलंकार काव्य की आत्मा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि अलंकार जो होते हैं वो काव्य की आत्मा होते हैं। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, बिल्कुल आप सभी एक बार शेयर कर दें जल्दी जल्दी से, ऑल स्टूडेंट शेयर कर देंगे। आंसर सहित पूरे पीडीएफ में आपको दे दूंगा टेलीग्राम चैनल पर। किस काल को स्वर्णयुग कहा जाता है? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा भक्ति काल। भक्ति काल आप लिखेंगे, ऑल स्टूडेंट इसका करेक्ट आंसर लिख लीजिए, भक्ति काल नीचे भी लिखा है, आंसर सहित आपको बताया जा रहा है। अगला क्वेश्चन, छंद कितने प्रकार के होते हैं? तो इसमें आप लगाएंगे तीन, है ना, यहाँ पर दो लिखा है, थोड़ा सा पूरा वीडियो देखिएगा, इसे भग मत जाइएगा। तीन प्रकार के होते हैं छंद। श्रृंगार परक रचनाओं में कौन सा गुण होता है? तो श्रृंगार परक रचनाओं में माधुर्य गुण होता है। कौन सा गुण होता है दोस्तों? माधुर्य गुण होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समस्त रसों और रचनाओं में जो चित्त को सूखे ईंधन में अग्नि के समान शीघ्र व्यक्त करता है वो प्रसाद गुण है। ये वाक्य किस साहित्यकार का है? तो ये जो है वो आचार्य विश्वनाथ का है। अगला क्वेश्चन, ज्ञान मार्ग शाखा के कवि कौन है? तो कबीरदास जी है। रामचरितमानस के रचनाकार कौन है? तुलसीदास। तुलसीदास आपका करेक्ट आंसर इसमें होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका सत्य फत्य से, देखिएगा वीडियो को लास्ट तक देखकर जाना है, भगना नहीं है बीच में, नहीं तो फिर आपका गलत हो जाएगा।
देखिएगा क्वेश्चन नंबर पहला, लता के गाने में करुण रस विशेष प्रभावशाली रीति से व्यक्त होता है। तो यहाँ पर जो ये असत्य हो जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमारा वीडियो काफ़ी बड़ा हो, हो रहा है, तो हम आपको यहाँ पर जल्दी से इसके सभी आंसर आपको बता देते हैं। तो पहला वाला क्या हो जाएगा आपका, सत्य हो जाएगा। भारतीय संगीत शास्त्र का मुख्य वाद्य सितार रहा है, असत्य, दोनों ही असत्य। कुएं की खुदाई और एक विशेष तरह की सिनाई करने वाले दक्षतम लोग चेलवानजी अथवा चेजारो कहलाते हैं, तो बिल्कुल सही बात है। साहित्य संगीत कला से विहीन मनुष्य साक्षात बिना पूंछ के पशु के समान होता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। अगला क्वेश्चन, अग्नि का पर्यायवाची कृषाणु है, ये भी सही बात है। और नौ दो ग्यारह होने का अर्थ वापिस होना है, गलत, असत्य है। चलिए अब हम उन क्वेश्चनों को देख लेते हैं जो आपके पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। कबीर ने ऐसा क्यों कहा है कि संसार बोरा गया है? उसके बाद में ये क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, ये सभी आंसर मैं आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन और भी कुछ मैं बता देता हूँ इसमें महत्वपूर्ण, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, मीरा ने श्री कृष्ण को किस रूप में स्वीकार किया है? पति के रूप में। घनघोर वर्षा के समय कवि की आंखों में स्मृतियाँ उभर रही है, किसकी? घर की। और त्रिलोचन लिखित कविता में लड़की का नाम क्या है? चंपा। अगला, छाती पर सांप लौटना का अर्थ होता है ईर्ष्या करना। मीराबाई किस काव्य की कवित्री है? भक्ति काल की। प्रत्येक व्यक्ति जानता है कि अमिताभ बच्चन कौन है, ये कौन सा काव्य है? ये आपका है मिश्रित वाक्य। वाक्य पूछा है यहाँ पर कौन सा वाक्य है, तो ये जो है मिश्रित वाक्य है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों सभी, ये पूरा पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर दे रहा हूँ, जल्दी से सभी दोस्तों ये ज्वाइन ज्वाइन करिएगा टेलीग्राम चैनल को, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। ये सारे क्वेश्चन जो भी आपके पहले पेपर पहले परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सब क्वेश्चन इसी में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही आपके ज़िले का नाम जरूर कमेंट करके बताइएगा और आपका नाम क्या है और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखना है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।